आज़ाद समाज पार्टी के माध्यम से हम लोग लड़ रहे हैं, उस लड़ाई को मजबूती देने के लिए और बहुजन समाज को सशक्त बनाने के लिए अपने सहारे से, अपने इशारे से अपने आंदोलन को ताकतवर बना के इस देश में शोषित वंचित वर्ग की जो राजनीति है, जो बहुजन विचार महापुरुषों की आइडियोलॉजी पे, उसको मजबूत करने के लिए आप सभी का धन्यवाद, आभार। आप सब लोगों ने आज़ाद समाज पार्टी भीम आर्मी पे भरोसा दिखाया, वोट दिए, सपोर्ट दिया। आपके एक एक वोट ये तय करेगी कि भीम आर्मी के जरिए बाबा साहब अम्बेडकर मान्यवर कांशीराम साहब की बहुजन विचारधारा कहाँ तक पहुंची। तो मैं अब आपसे अपील करता हूँ, ज़्यादा समय ना खर्च करते हुए, क्योंकि मैं गोरखपुर में हूँ और यहाँ मैं खुद प्रत्याशी हूँ, तो मुझे ज़्यादा काम करने हैं, यहाँ की यूनिट से मुलाकात करनी है। आज हम लोग फील्ड में थे, जनता का बड़ा समर्थन है और आज के समर्थन से विश्वास हुआ कि हम यहाँ जीतेंगे और मजबूती से अब आगे की तैयारी होगी। मैं लगातार यहीं रहूँगा चुनाव तक, यहीं से कन्वेंसिंग करके जो आसपास के ज़िले हैं उनमें जा जाके प्रत्याशी पक्ष में अपील करेंगे। तो जो तीसरा चरण है जिसमें कल वोटिंग होगी 20 तारीख को, उसमें जो हमारे प्रत्याशी हैं, सरकार द्वारा जो सत्ता का दुरुपयोग करके बहुत सारे प्रत्याशियों के नॉमिनेशन कैंसिल कराए गए, लेकिन जो बाकी प्रत्याशी हैं उनका एक बार आपसे उनके नाम ले दे रहा हूँ, आपसे अपील कर रहा हूँ, क्योंकि सब जगह नहीं पहुँच पा रहा हूँ। कन्नौज जिले से एक सौ सत्तानवे तिरवा विधानसभा श्रद्धेय रामपाल सिंह जी हमारे प्रत्याशी हैं। मेरी आपसे अपील है इनके केतली के निशान पर ज़्यादा ज़्यादा वोट करें। औरैया 203 दिबियापुर से श्रद्धेय धीरेन्द्र धीरेन्द्र गौतम जी हमारे प्रत्याशी हैं। मैं आपसे अपील करता हूं कि इनके पक्ष में भी केतली निशान पर वोट करें। औरैया रिजर्व सुरक्षित से 204 औरैया श्रद्धेय एडवोकेट विनय गौतम जी हमारे प्रत्याशी हैं। मैं आपसे अपील करता हूं औरैया की जनता से कि इनके पक्ष में वोट करें। दिबियापुर में भी धीरेन्द्र गौतम जी के और औरैया जो सुरक्षित है वहाँ श्रद्धेय विनय गौतम जी के चुनाव निशान केतली पे आप वोट करें। कानपुर देहात सिकंदरा श्रद्धेय महबूब खान जी हमारे प्रत्याशी, मैं आप सभी से अपील करता हूं कि उनकी मदद करें जिससे कि वो आगे बढ़ के उस क्षेत्र की आवाज़ बन सके। कानपुर देहात भोगनीपुर से श्रद्धेय अजेंद्र सिंह जी यादव जो प्रत्याशी, मैं आपसे अपील करता हूं कि उनकी मदद करें और एक एक वोट उनके केतली के निशान पर देके उनको ताकत दें। कानपुर नगर घाटमपुर से सुरक्षित से श्रद्धेय रामजीवन कोरी मिशनरी व्यक्ति है, ये आज़ाद समाज पार्टी के प्रत्याशी, मैं अपील करता हूं इनके समर्थन में वोट करें। टुंडला विधानसभा नरेश कुमार गौतम वहां से प्रत्याशी हैं आज़ाद समाज पार्टी। मेरी अपील है कि एक एक वोट केतली इंसान पर देके टुंडला विधानसभा में इनको मदद कराएं और इनको ताकत दें। इनको दी गई ताकत सीधे मेरे खाते में आ रही है। जलेसर विधानसभा से अशोक कुमार जी सीनियर अधिकारी रिटायर हुए और बहुत मिशनरी समर्पित, जब तक सेवा में रहे तब तक अपने लोगों के काम, बहुजन समाज के लोगों के काम आ, सरकारी मशीनरी में रहते हुए करवाते रहे। अब आज़ाद समाज पार्टी के प्रत्याशी हैं जलेसर विधानसभा से अशोक कुमार जी। मेरी आपसे अपील है कि इनकी ज़्यादा ज़्यादा मदद करें, इनको एक एक वोट देके सफल बनाएं। कासगंज विधानसभा से प्रभुदयाल लोधी जी आज़ाद समाज पार्टी के प्रत्याशी। मेरी कासगंज की जनता से अपील है कि वो आज़ाद समाज पार्टी के प्रत्याशी प्रभुदयाल जी को ज़्यादा ज़्यादा वोट देकर सफल बनाएं। महोबा 230 इंजीनियर देव प्रताप सिंह वहां से प्रत्याशी है। मैं आपसे अपील करता हूं उनको एक एक वोट देके वहां मजबूत करें और इस बार केतली को वहां से भर के भेजें। श्री मोतीलाल अहिरवार जी दो सत्ताईस महरौनी जिला ललितपुर से प्रत्याशी हैं और मेरी आपसे निवेदन अपील है कि इनको ज़्यादा ज़्यादा वोट देकर सफल बनाएं। श्री केशव सिंह जी बबीना जिला झांसी से आज़ाद समाज पार्टी के प्रत्याशी हैं। मैं वहाँ की पूरी टीम से भीम आर्मी आज़ाद समाज अपील करता हूँ इनको ज़्यादा ज़्यादा वोट देके सफल बनाएं। श्री रितेश कुमार जी नरैनी जिला बांदा से प्रत्याशी हैं दो सौ चौंतीस। मेरी आपसे अपील है कि रितेश भाई की ज़्यादा ज़्यादा वोट देकर मदद करें और एक एक वोट शोषित वंचित वर्ग के लोग आज़ाद समाज पार्टी के प्रत्याशी रितेश कुमार जी को दें। और 233 बबेरू से जिला बांदा सिम्मी बर्मन जी जो हैं वहाँ हमारी बहन प्रत्याशी हैं। मेरी आपसे अपील है कि इन सभी प्रत्याशियों के पक्ष में एक एक वोट देके आज़ाद समाज पार्टी भीम आर्मी को ताकत दें। और एक अंतिम निवेदन, पिछले पाँच साल में दो साल जिनमें मैं जेल में रहा और उसके बाद कोई ऐसा आंदोलन नहीं उत्तर प्रदेश में जो लोग हम लोग ना लड़े हो। मेरी आपसे अपील है, ये ठेकेदार नेता आपके बीच आएंगे, आपसे बड़े बड़े वादे करेंगे, लेकिन आप ये देखिए इन्होंने इनको आपने पहले भी आगे बढ़ाया, मदद भी की, लेकिन क्या ये कभी आपके बीच में आए? आज भी जहाँ का अधिकार अन्याय अत्याचार की बात होगी, जहाँ भी जुल्म जाती अन्याय का शिकार होंगे, तो वहाँ सबसे पहले अगर कोई खड़ा होगा तो भीम आर्मी आज़ाद समाज पार्टी। मेरी आपसे अपील है कि भीम आर्मी आज़ाद समाज पार्टी के हर एक प्रत्याशी चन्द्रशेखर आज़ाद हैं, तो उनको वोट देकर आप ये समझे कि आपके यहाँ चन्द्रशेखर आज़ाद ही लड़ रहे हैं, तो आप उनको एक एक वोट देकर सफल बनाएं और मुझे ताकत दें। जय भीम, जय भारत, जय संविधान, जय लोकतंत्र। और गोरखपुर भी जीतेंगे। जहाँ जहाँ आपके यहाँ ख़त्म हो जाए चुनाव, जो लोग आना चाहते हैं सहयोग के लिए गोरखपुर, वो लोग आएँ और गोरखपुर में भी हम लोग अब अगले दस दिनों में चुनाव मजबूती से लड़ेंगे और यहाँ से जीत के तानाशाह मुख्यमंत्री को बताएंगे कि बहुजन समाज के लोग जब मेहनत करते हैं तो अच्छे अच्छे तानाशाहों की ज़मीनें सरका देते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय भीम, जय भारत। और आपसे अपील कि एक एक वोट आज़ाद समाज पार्टी के केतली निशान पर देकर आज़ाद समाज पार्टी उनके सहयोगी दल को सामाजिक परिवर्तन मोर्चा के प्रत्याशियों को सफल बनाए। जय भीम, जय भारत, जय संविधान।
एक गरीब के बेटे को, प्राइमरी स्कूल के अध्यापक के बेटे को आज आपने जो ताकत दी है, जो हिम्मत दी है, उससे अमीरों को ये एहसास हो गया है कि अब गरीब उनके आगे हाथ नहीं फैलाएगा, वो रीढ़ की हड्डी अपनी कमज़ोर नहीं करेगा, वो अपने दम पे ताकत इकट्ठा करेगा। ये वोट का अधिकार बाबा साहब अंबेडकर ने हमको दिया है, बिकने के लिए नहीं दिया है, गुलामी से मुक्ति के लिए दिया है। तो वोट, काशीराम साहब कहते हैं वोट की सुरक्षा बहन बेटी की रक्षा की तरह करनी, इसको फेंकना नहीं है, किसी प्रलोभन में नहीं देना है, अपनी पार्टी को देके इसको ताकत देनी है, क्योंकि अगली बार आपकी गिनती यहीं से शुरू होगी। बहुत बहुत धन्यवाद। ये लोकतंत्र ही है जिसकी वजह से आज एक युवा स्वाभिमान सम्मान की और अपने पैरों पर खड़े होने की लड़ाई अपने साथियों के सहयोग से लड़ रहा है। इसके लिए भीम आर्मी और आज़ाद समाज पार्टी सभी कार्यकर्ता पदाधिकारियों का दिल से धन्यवाद। जय भीम, जय भारत।